तो शुरू करें। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बहुत बढ़िया टॉपिक पढ़ने वाले हैं, agents in AI. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसके types आते हैं कि ये कितने types का होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन में सीधा क्वेश्चन आता है और बहुत ज़्यादा जरूरी भी है क्योंकि ये लॉन्ग में आता है। पहले हम लोग समझेंगे कि आखिरकार आर्टिफिशियल एजेंट में agents क्या होते हैं, मतलब कि इन्वायरमेंट। हम लोग ने पहले भी सीखा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो होता है वो सिचुएशन के हिसाब से चीजों को बदलता है, डिसीजंस लेता है या चेंजमेंट करता है। फॉर एग्जांपल हमारा फोन का कैमरा मान लीजिए कि अपने आप हिसाब से ऑटो फोकस लेता है या फिर ग्रीनरी वाली जगह में हो तो कलर इनहेंस्ड करता है, ये सब अपने आप करता है ना। मतलब कि वो कुछ ना कुछ देख रहा है, उन चीजों को समझ रहा है, या फिर कह सकते हैं हमारा कैमरा है उसका एक विजन है, एक विजन के थ्रू वो उस चीज को समझ के उसको किसी ना किसी तरीके से चेंजमेंट ला के अपने एक्शंस को परफॉर्म कर रहा है। अगर वो ये काम कर रहा है तो वो कैसे कर रहा है और वो agents जो हैं जो इस काम को करवा रहे हैं उनका क्या रोल है, इस बात को हम लोग बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। तो अगर हम लोग agents की बात करें तो हम लोग सबसे पहले कहते हैं कि agents it can perceive some information from environment और कैन परफॉर्म सम एक्शंस। मतलब कि जो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में agents हैं उनका काम है कि इन्वायरमेंट से सिचुएशन को परसीव करना, मतलब समझना, उसको एक तरीके से जज करना और उसके हिसाब से उस सिचुएशन के हिसाब से एक्शंस को लेना। जैसे कि मैंने अभी मोबाइल फोन वाला एग्जांपल दिया कि उसने इन्वायरमेंट के हिसाब से परसीव किया, उसको लगा कि ऑटो फोकस आपके फेस पे होना चाहिए, बुके इफेक्ट डालो तो पीछे ब्लर होना चाहिए, और उसके हिसाब से सेंसर करके उसने एक्चुएटर्स के थ्रू क्या किया, एक्शन को परफॉर्म किया। अभी इन दोनों को हम लोग सही तरीके से समझेंगे, लेकिन इसमें क्या होता है कि मैंने बोला कि एजेंट ने डिसीजन लिया। मशीन जो होती है हम लोग उससे काम कराते हैं, हम लोग जिसको टास्क देते हैं वो करती है, पर यहाँ पे agents ने अपने आप डिसीजन लिया, इसका मतलब कि वो क्या था, एक रेशनल एजेंट था। मतलब कि artificial intelligent is defined as study of rational agent. अब भाई साहब बात ये आती है, अभी तक तो एजेंट कह रहे थे, ऑटो फोकस कह रहे थे, सब बात है, आखिरकार ये रेशनल एजेंट क्या है? रेशनल एजेंट माने है दे कैन टेक डिसीजंस। अब जैसे हम लोग एक पर्सन है, कोई सिचुएशन आती है तो हम लोग डिसीजन लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल पेपर आ गए हैं, पढ़ाई करनी है, मन नहीं मान रहा है लेकिन कल पेपर है, रात तक अपने आप ही सेंसर जो है जवाब दे जाएंगे, हिल डुल जाएंगे, अपने आप कॉपी उठा के चालू हो जाएंगे पढ़ने के लिए, किसी ना किसी तरीके तो पास होना है, निकालो कुंजी शुरू करो। तो हम लोग ने क्या किया, सेंस किया, एक्शन लिया, एक तरीके से फॉर एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या होता है, एक मशीन है, उस मशीन के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसका मतलब कि अगर वो किसी चीज को सेंसर कर रही है उसको वो चीज परसेप्ट कर रही है, समझ रही है और उसे लगता है मुझे इस टाइम पे डिसीजन लेना चाहिए, तो वो मशीन अपने हिसाब से डिसीजन लेगी। अब हम लोग ये भी कह सकते हैं कि कुछ लर्निंग मशीन्स होती हैं जो चीज़ों को सीखती रहती हैं और अपने आप को इवॉल्व करती रहती हैं, या फिर हम ये भी कह सकते हैं उस मशीन में ऐसी एआई है कि पांच सिचुएशन है, पांच कंडीशन है, अगर कोई एक पर्टिकुलर कंडीशन ट्रिगर होती है तो उसे कौन सा एक्शन परफॉर्म करना है तो वो उस एक्शन को परफॉर्म करेगी। तो ये डिपेंड करता है हमारे एल्गोरिथम पे और हमारे कंप्यूटर प्रोग्रामिंग पर। अभी मैं उस सेक्टर पे ना जाके Rational agents पे आता हूं कि जो agents हैं ये डिसीजन ले सकते हैं। इसका मतलब कि हमारा कोई भी सिस्टम हो, सॉफ्टवेयर हो, उसके सामने अगर कोई सिचुएशन आएगी वो उसको समझेगा, वो उसको परखेगा, डिसीजन लेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने पहले ही बोला था कि हमारा मोबाइल फोन है, उसका कैमरा है, अगर आप ग्रीनरी वाली जगह पे जाओगे तो वो कलर इनहेंस अलग तरीके से करेगा, बुके इफेक्ट डालोगे तो वो अलग तरीके से करेगा। तो ये क्या है, कैमरे का Artificial Intelligence है जो जज कर रहा है हमें। नाइट विजन में हमारे, हमारे मतलब फोटोज को क्लीन कर रहा है, ब्लर कर रहा है, कलर इनहेंस कर रहा है, अपने आप फिक्सिंग कर रहा है, फिल्टरिंग कर रहा है और चेंजेस ला रहा है। ये सब क्या एआई है। मार कुछ लोग सींग निकाल लेते हैं, कुछ लोग डेविल बन जाते हैं। तो ये सब चीजें क्या है, ये सब एआई की मदद से हो रहा है, जो कि Rational agents है, अपने आप दे कैन टेक डिसीजंस। अब उसके बाद अगर हम लोग एआई सिस्टम की बात करते हैं तो वो दो चीजें मिलकर बना होता है, जो मैंने कहा, पहला एजेंट और दूसरा एनवायरनमेंट। डिसीजन तो ले रहा है, लेकिन कैसे ले रहा है, perceiving from environment through sensors. मतलब कि हमारा एआई सिस्टम जो है उसमें एक सेंसर लगा हुआ है। जैसे कि मैंने कहा हमारा फोन कैमरा था, उसमें सेंसर्स लगे हुए हैं, वो सेंसर नोटिस करते हैं कि यहाँ पे इस चीज को मुझे अप्लाई करना चाहिए और उस हिसाब से वो एक्टिंग करते हैं, मतलब एक्ट करते हैं उस एनवायरनमेंट में एक्चुएटर्स के थ्रू। एक्चुएटर माने होता है वो पर्टिकुलर पार्ट जो उस एक्शन को परफॉर्म करता है। फॉर एग्जाम्पल आप मान लीजिए कि हम किसी गर्म चीज को छूते हैं तो हमारे सेंसर बताते हैं कि ये गर्म है और हम उसको हाथ से तुरंत हटा लेते हैं या ढकेल देते हैं। ये हमारा एक्चुएटर है जिसने एक्शन परफॉर्म किया। सेंसर ने सेंस किया, एक्चुएटर ने परफॉर्म किया। मतलब कि सेंसर अलग है, एक्चुएटर अलग है। ऐसे ही हमारा सेंसर इसमें अलग है और एक्चुएटर अलग है। मतलब कि मैं ये कहना चाहता हूं कि इन्वायरमेंट से कोई चीज जो है वो सेंसर ने परसेप्ट की या परसीविंग हुई, जो भी आप कहिए, मतलब उसने समझा, और जब उसको समझा तो उसने एक जो सर्टेन एक्शन है उसको डिसाइड किया कि उसे इस पे क्या काम करना चाहिए। तो जो यहाँ पे एक्चुएटर है हमारा, जो हमने यहाँ पे बात की अपनी एक्चुएटर की, इसने क्या किया, इसने एक एक्शन को परफॉर्म किया उस एनवायरनमेंट में। ठीक है, जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं आपके लिए, और जैसे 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 हम लोग घर में वॉशिंग मशीन से ऑटोमेटिक, तो सेंसर सेंस करता है, सर्फ का मैं अपने आप डाल देता है उसमें, ऑटोमेटेड जो पूरी फुली होती है। वाटर का मैं वाटर अपने आप ही सप्लाई चालू कर देता है, फिर अपने आप घुमाता है, फिर सुखाता है। तो क्या है, एक तरीके से सेंसर सेंस कर रहा है, अभी धुले नहीं है, तो एक्चुएटर जो उसको फिर घुमाने में लग जाता है।
फिर कहता है अभी सूखे नहीं है तो उसको और सुखाने में लग जाता है, अभी सर्फ कम है तो सर्फ तुरंत एक्चुएटर उसको पलटा देते हैं। तो ये क्या है, एक तरीके से एआई है जो कि सेंसर और एक्चुएटर पे काम कर रही है। इस पे मैं इसलिए ज्यादा जोर दे रहा हूं क्योंकि इसका आगे बहुत ज्यादा इस्तेमाल है जब हम लोग पढ़ेंगे ये types of AI agent. इसको मैं 5 videos में कवर करूंगा। Playlist जो है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Simple reflex, model based reflex agent, goal based, utility based, learning agents, इनको बहुत अच्छी से एकदम वास्ट तरीके से करूंगा। इसके पहले आपको ये जानना जरूरी था कि आखिरकार एजेंट क्या होते हैं, रैशनल एजेंट क्या होते हैं, इन्वायरमेंट क्या होता है हमारा, और सेंसर क्या करते हैं और एक्चुएटर क्या करते हैं। तो I hope so आपका जो ये डाउट है वो अब क्लियर हो गया होगा, या अगर आप इसको पहली बार देख रहे हैं तो आपके सामने पूरी इमेज जो है वो क्लियर हो गई होगी। तो जो पूरी Playlist है Artificial Intelligence की उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। I hope so आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day. मैं हूं एकांत पाठक, आप देख रहे थे study with Ekant Pathak YouTube channel. मैं साइड में हट जाता हूं, आप अपने हिसाब से नोट डाउन कर लीजिए।